नमस्कार, स्वागत है आप सभी दोस्तों का। मैं हूं Mukesh Jani. मोर पंख का चमत्कारी उपाय, मोर पंख का चमत्कारी उपाय, चमत्कारी प्रयोग। हाँ दोस्तों, ये है आज का सब्जेक्ट, ये है आज का विषय। हर दिन की तरह आज भी अपने जीवन से जुड़ी समस्या और समस्या का उपाय लेकर आप सभी के सामने उपस्थित हो गया हूँ। पहले तो दोस्तों, आज जो भाई बहन का जन्मदिन है, सभी भाई बहनों को जन्मदिन की शुभकामना, शुभेच्छा। खुश रहे, प्रसन्न रहे, ईश्वर की कृपा दृष्टि आप सभी के ऊपर बनी रहे। दोस्तों, वैसे तो हमारे ज्योतिष की पुरानी किताबों में और लाल किताब में भी मोर पंख से जुड़े अनेक प्रयोग बताए हैं। ऐसे प्रयोग जो प्रयोग करने से घर की नकारात्मक शक्तियां बाहर हो जाती है, वास्तु दोष ठीक हो जाता है, घर से बीमारी चली जाती है, घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, भाग्य का साथ मिलना चालू हो जाता है, सोसाइटी में, समाज में मान सम्मान मिलता है। ऐसे छोटे छोटे बहुत से प्रयोग बताए हैं दोस्तों। तो आज भी मैं आपको वैसा ही मोर पंख से जुड़ा हुआ एक छोटा उपाय बता रहा हूँ, जो उपाय करने से आपके घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहेगी, समाज में, सोसाइटी में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। दोस्तों, उपाय बताने से पहले हर दिन की तरह आपसे मेरा एक नम्र निवेदन है कि आप सभी वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहेंगे, वीडियो को पूरा देखेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक अवश्य करें। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। मैं हर दिन ऐसे छोटे छोटे सरल उपाय के वीडियो आपके साथ शेयर करता ही रहता हूँ।
बगल में लगी बेल को दबाए, आने वाले मेरे सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। दोस्तों, आपके परिवार में, आपके दोस्तों के बीच वीडियो को शेयर अवश्य करें। हाँ दोस्तों, वैसे तो मोरपंख के अनेक उपाय हैं। मोरपंख आपको जहाँ पूजा का सामान बिकता है ना, वहीं पूजा का सामान जहाँ बिकता है वो स्टोर से आपको मोरपंख का झाड़ू मिल जाएगा। वैसे तो मंदिरों में झाड़ू की जगह मोरपंख का झाड़ू यूज़ करते हैं मंदिर की साफ सफाई करने के लिए। दोस्तों, वैसे हमारे घर में भी हमारा जो पूजा स्थल है, हमारा मंदिर है, वो मोरपंख के झाड़ू से ही साफ होना चाहिए, मोरपंख से ही साफ करना चाहिए। हम जो घर में झाड़ू यूज़ करते हैं ना, जो घर में झाड़ू इस्तेमाल करते हैं ना, वो झाड़ू से हमारा पूजा कक्ष कभी साफ ना करें। मोरपंख के झाड़ू से ही पूजा कक्ष को साफ करें। दोस्तों, वैसे भी घर में कोई भी जगह आप मोरपंख रख देना तो घर का वास्तु दोष समाप्त हो जाता है। किसी की बुरी नज़र है घर के ऊपर तो बुरी नज़र का प्रभाव भी कम हो जाता है। वैसा समझो ना कि बुरी नज़र का प्रभाव कम नहीं हो जाता है, अंत हो जाता है। दोस्तों, बात से भटक जाने से पहले देख लेते हैं आज का उपाय, मोरपंख का उपाय। ये उपाय करेंगे आप महीने में एक बार पूर्णिमा के दिन, महीने में एक बार पूर्णिमा के दिन। उपाय में आपको ज़रूरत पड़ेगी एक पीपल के पत्ते की, थोड़ा गौमूत्र, गौशाला में से आपको गौमूत्र मिल जाएगा। कांच की बोतल में गौमूत्र लाना है आपको, कोई धातु के बर्तन में या तो प्लास्टिक के बर्तन में आप गौमूत्र नहीं लाएंगे। गौमूत्र कांच की बोतल में ही लाना है। गौशाला में आसानी से गौमूत्र मिल जाता है। एक गुलाब का फूल, एक पीपल का पत्ता, थोड़ा गौमूत्र, एक गुलाब का फूल, तीन तुलसी के पत्ते।
तीन तुलसी के पत्ते और चुटकी भर नमक। ये सभी चीज़ें दोस्तों वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहे, वीडियो को आधा ना छोड़ें। मैं आपको नम्र निवेदन करता हूं, आपको रिक्वेस्ट करता हूं। ये सभी चीज़ें आप एक बर्तन में रखेंगे, भर देंगे, साथ में थोड़ा शुद्ध जल डालें। पीपल का पत्ता, गुलाब का फूल, गौमूत्र, थोड़ा गौमूत्र, नमक और शुद्ध जल एक बर्तन में भर लें। अब जो मोर पंख का झाड़ू है ना आपके पास, वो झाड़ू से आप आपके पूरे मकान में वो मोर पंख के झाड़ू से आप पानी छिड़केंगे। आपके वॉशरूम और टॉयलेट के अलावा सभी जगह, आपके रसोई घर में, किचन में, आपके ड्राइंग रूम में, आपकी छत के ऊपर, आपके आंगन में, सभी जगह आप ये पानी छिड़केंगे मोर पंख से। महीने में एक बार ही आप ये उपाय करेंगे पूर्णिमा के दिन। बाद में दोस्तों ये पानी छिड़क लेने के बाद में सुबह सुबह ही आप ये प्रयोग कर लेंगे, ये उपाय आप सुबह सुबह स्नान करके कर लेंगे। बाद में जो पीपल का पत्ता है, तुलसी का पत्ता है और गुलाब का फूल है, कोई बड़े वृक्ष के नीचे जाके छोड़ दीजिए या तो जल में प्रवाहित कर दीजिए, किसी के पैरों तले नहीं आना चाहिए। दोस्तों ये प्रयोग करने से, ये उपाय करने से आपके घर में सुख शांति समृद्धि बनी रहेगी। सोसाइटी में आपको पूरा मान सम्मान मिलेगा। आपके घर के ऊपर किसी का नज़र दोष है तो नज़र दोष दूर हो जाएगा। अगर वास्तु दोष है तो वास्तु दोष भी दूर हो जाएगा। दोस्तों ये उपाय आप लगातार करते जाए, महीने में एक बार। बस दोस्तों आज इतना ही। वीडियो के अंत तक आप सभी मेरे साथ बने रहे। आप सभी दोस्तों का शुक्रिया, धन्यवाद। वंदे मातरम।